हम सुनाते हैं आपको सूरज और उसके सितारे की दास्तान यानि लाजवन्ती सल्दनत की दास्तान इसकी इप्तदा यूं होती है कि सन 1554 में सितारों ने एक बच्ची को जनम दिया इस शहजादी का नाम था बिंदिया एक सुभा उसे बहुत मुन्फरिद दोफा मिला जिसे पाकर उसे खुशी भी हुई और बहुत हैरत भी ये थे नन्ने मुन्ने सोने के बहुत से सितारे सितारे ये कहां से आए और वो भी जमीन पर तो शहजादी ने इन सितारों को अपनी कनीजों की मदद से कपड़ों पर लगाना शुरू कर दिया सितारे जैसे ही कम पड़े उसने अपने मददा को मजीद सितारे भेजने की दरखास्त भी कर डाली कुछ दिनों बाद जब शाह बहराम नामे शहजादा शहर में दाखिल हुआ तो शहजादी को पहली नजर में ही अंदाजा हो गया कि तुफ़ा भेजने वाला शख्स यही है उसे ये भी वाज़ हो चुका था कि शहजादे को सूरज की शवकत हासल है सो दोनों के एहसासाद में एक चमक थी यहीं से लाज़वन्ती एहद की इब्ददा हुई इनके दर्मियान शादी देपाई सब शहजादे और शहजादियां इसमें शामिल हुए इस महफिल को रौनक बखशने के लिए चान ने अपनी बेटी को बेजा ताके वो खुशी के गीत गाए और इनकी शादी को मुबारिक बनाए इस तकरीब की गवाही, सूरज, चान्द और सितारों ने दिया जमन दामा देहका हुआ है आतिशे कुल से जमन दामा यार इस टीड़न देहका हुआ है